हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल AGRIPARADISE में। तो आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे एनिमल हस्बेंड्री अर्थात पशुपालन विज्ञान के बारे में। यहाँ से जो क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं UG entrance exam, ICAR, BHU, UPCATET या किसी भी कॉलेज की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं entrance exam के लिए दोस्तों, तो वहाँ क्वेश्चन ये पूछे गए हैं, बहुत ज़्यादा आप सभी लोगों के लिए हेल्पफुल रहेंगे। तो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के लिए। सबसे पहले दोस्तों इसमें क्वेश्चन हमारा आता है, अंडों से चूजे निकालने वाले स्थान को कहते हैं। क्वेश्चन को सही से आप पढ़िएगा, क्या लिखा है, अंडों से चूजे निकालने वाले, ना कि निकलने वाले। ओके, आशा करता हूँ समझ में आया होगा। तो इसमें ऑप्शन आप सभी लोगों को दिए गए हैं, हैचरी, मुर्गी घर, मुर्गी फार्म, इंक्यूबेटर। और इसमें से करेक्ट क्या होगा दोस्तों, जब बात आती है अंडों से चूजे निकालने वाले स्थान को क्या कहते हैं, तो दोस्तों क्या कहा जाता है, हैचरी बोला जाता है। ठीक है, अब दोस्तों आप सभी लोगों को समझ में आया होगा कि मुर्गी फार्म क्या है और मुर्गी घर है, इसमें कोई भी समझाने वाली बात नहीं है। अब बात कर लेते हैं, आप सभी लोगों को नया लग रहा होगा इंक्यूबेटर, ये क्या होता है, ये दोस्तों क्या चीज़ है, जो लोगों को पता है तो अच्छी बात है, नहीं पता है तो ध्यान दीजिए। कृत्रिम विधि से अंडों को सेया जाता है यहाँ पे, मतलब आर्टिफिशियल मेथड से दोस्तों क्या होता है, अंडों को यहाँ पे सेया जाता है मुर्गी की अनुपस्थिति के बिना। यहाँ पे मुर्गी नहीं होती है, ठीक है, मशीनों में यहाँ पे अंडा सेया जाता है और वहाँ दोस्तों इसको प्रॉपर टेम्परेचर देकर और चूजे निकलते हैं, उस क्रिया को इंक्यूबेटर बोला जाता है। ओके, नेक्स्ट दोस्तों हमारा क्वेश्चन आता है, जर्सी सिंधी के क्रॉस से गाय की कौन सी संकर नस्ल पैदा की गई है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे चीज समझिएगा, जर्सी सिंधी के क्रॉस से कौन सी नस्ल पैदा की गई है, कौन सी पैदा की है, तो ऑप्शन दिया गया है जरगिर, जरसिंध, करन सुइज, करन फ्रीज। अब इसमें से करेक्ट कौन सा होगा दोस्तों, तो आशा करता हूँ ये क्वेश्चन तो सभी लोगों को पता ही होगा कि इसमें करेक्ट कौन सा होगा दोस्तों, आपका जो दूसरा वाला है जरसिंध, ये करेक्ट हो जाएगा। चलो अब एक एक करके बात कर लेते हैं। देखो दोस्तों, अगर हम सबसे पहले बात करें भारत में उत्पन्न संकर नस्लें, जो भारत में उत्पन्न की गई हैं वो दोस्तों तीन नस्लें हैं। ठीक है, तीन नस्लों में से क्वेश्चन आपसे इससे अलावा कहीं से नहीं पूछा जाएगा, अगर पूछा जाएगा संकर नस्लों से तो इन तीन नस्लों से ही पूछा जाएगा। ठीक है, तो ये बात याद रखिएगा। अगर हम बात करें जरसिंध की, तो दोस्तों सिंधी गाय और जर्सी सांड के क्रॉस से दोस्तों यहाँ पे जरसिंध नस्ल बनाई गई है। ओके, आशा करता हूँ दोस्तों समझ में आया होगा। और एक बात यहाँ पे ज्यादातर याद रखना, पूछ लिया जाता है कि जरसिंध का दुग्ध उत्पादन कितना है, तो 3500 से 4500 लीटर ये प्रतिमाह दूध देती है। ओके, अब दोस्तों तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा जरसिंध वाला। लेकिन अब दोस्तों बचते क्या है, करन स्विस, करन फ्रीज, और दोस्तों ये जरगिर लिखा है, ये कोई भी नस्ल नहीं है। ठीक है, तो करन फ्रीज और करन स्विस के बारे में अगर बात करें तो सबसे पहले हम बात करेंगे करन फ्रीज के बारे में। तो दोस्तों अगर इसके बारे में बात करें तो थार पारकर गाय, कौन सी, थार पारकर नस्ल की गाय और होलिस्टीन फ्रीजियन नस्ल का दोस्तों सांड, इसका दोनों को क्रॉस कराकर करन फ्रीज नस्ल बनाई गई है। ओके, अगर इसका दुग्ध उत्पादन पूछा जाए, ये सारी चीज़ें दोस्तों नोट कर लीजिए, नहीं नोट कर रहे हो तो माइंड में एकदम बैठा लीजिए, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा यहाँ से पूछा जाता है इन तीनों नस्लों से, ओके। तभी ये दोस्तों चीज़ें डीप में थोड़ा बता रहा हूँ। तो इसका जो दुग्ध उत्पादन होगा करन फ्रिज का, वो छत्तीस सौ लीटर प्रति ब्यात दूध ये गाय दे देती है, ठीक है। आपका एक फिर बच जाता है करन स्विस। अब दोस्तों बोलो ये करन स्विस किस किसका क्रॉस है, तो ये भी दोस्तों नोट कर लीजिएगा। करन स्विस जो है वो साहिवाल गाय और ब्राउन स्विस सांड, ठीक है, इन दोनों को क्रॉस कराकर करन फ्रिज नस्ल बनाई गई है, ठीक है। अगर हम इसके दुग्ध उत्पादन की बात करें तो बत्तीस सौ लीटर प्रति ब्यात दूध देती है, ओके। और दोस्तों ये सारी जो नस्लें हैं तीनों, ये दोस्तों अपने भारत में ही इनका क्रॉस करा के बनाई गई हैं, ये चीज़ भी याद रखना, ओके। नेक्स्ट दोस्तों हमारा क्वेश्चन आता है डेयरी मैन पत्रिका कहाँ से निकलती है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे आप सभी लोगों को कंफ्यूजन होगा कि डेयरी मैन पत्रिका निकलती कहाँ से है, इज्जत नगर, पंत नगर, कानपुर, नई दिल्ली कहाँ से निकलता है। तो दोस्तों आप सभी लोगों को बता दें कि नई दिल्ली, कानपुर, इज्जत नगर तीन ऑप्शनों में से सिर्फ एक सही है, कौन सा? नई दिल्ली। अगर डेयरी मैन पत्रिका की बात की जाए कहाँ से निकलती है, तो दोस्तों क्या है आप बताएंगे नई दिल्ली से निकलती है, ठीक है। इज्जत नगर में आपका क्या है, आईवीआर है, ठीक है। इसके बारे में थोड़ा डीप में बताएंगे आईवीआर क्या होता है, और दोस्तों कानपुर में कौन सी यूनिवर्सिटी है इसके बारे में जो सीएसए है, ठीक है। इन सब पे एक प्रॉपर मैं वीडियो बनाऊंगा कि आईवीआर की फुल फॉर्म क्या होती है, ठीक है, और सीएसए की फुल फॉर्म क्या है, जो स्टेट में जो यूनिवर्सिटी होती हैं, ठीक, इन सब पे एक आप सभी लोगों को सेपरेट वीडियो मिल जाएगा। तो दोस्तों अभी जो मैंने दो वीडियो बना रखे हैं, जो एमसीक्यू जो आपके UPCATET और दोस्तों ICAR वगैरह में क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो जिन लोगों ने नहीं देखा है तो लिंक आप सभी लोगों को नीचे मिल जाएगा, तो वहां से आप सभी लोग देख लीजिएगा, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों अगर हम बात करें थनैला प्रभावित दूध का पीएच मान होता है। देखो थनैला क्या होता है पहले ये जान लीजिए, फिर बात करेंगे अपने लोग। थनैला दोस्तों होता क्या है, जो गाय या भैंस मतलब कि जो दुधारू पशु होते हैं उनमें ये थनैला रोग होता है, ठीक है। इससे क्या होता है, थनैला दोस्तों जो उसका आयन होता है उनपे इन्फेक्शन हो जाता है, ठीक है। इन्फेक्शन किसी के द्वारा भी हो सकता है, बैक्टीरिया, फंगस, है ना, या दोस्तों चोट लगने से, किसी भी कारण या गर्मी सर्दी के कारण, मतलब किसी भी के कारण इसमें थनैला हो जाता है। थनैला से दोस्तों पहचान कैसे की जाती है, थनैला में होता क्या है, जो थन होता है, जो आयन होते हैं दोस्तों उसके गाय या भैंस के, तो वो एकदम लाल लाल हो जाता है, फूले फूले सूजन आ जाती है उसके ऊपर, और जब उससे दूध निकालोगे तो खून के छींटे या दोस्तों पानी जैसा मवाद निकलता है थनों में। ये तो दोस्तों हो गए थनैला के लक्षण। अगर हम बात करें थनैला से प्रभावित जो पशु होगा उसके दूध का पीएच मान कितना हो जाएगा, तो ऑप्शन आप सभी लोगों को दे रखे हैं छः पॉइंट आठ, सात पॉइंट आठ, छः पॉइंट पाँच। तो दोस्तों सही करेक्ट आंसर आप सभी लोगों का हो जाएगा छः पॉइंट पाँच, ओके। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन आता है, सबसे अधिक प्रोटीन किसकी हे में पाई जाती है। तो दोस्तों सबसे ज्यादा प्रोटीन किसकी हे में पाई जाती है, सबसे पहले समझ लो यार हे क्या होता है, फिर बात करते हैं, ठीक है। ये दोस्तों होता क्या है, जो हरा चारा होता है इसको हरी अवस्था में काट लिया जाता है और इसके जो पोषक तत्व होते हैं उनको नष्ट किए बिना, मतलब नष्ट ना हो पोषक तत्व, तो हरी अवस्था में काटेंगे और हरी अवस्था में ही क्या करेंगे उसको दोस्तों संरक्षित या भंडारित करके रख लिया जाता है। ठीक है, जब कुछ समय मतलब जब समय नहीं बचता, जैसे बरसीम या लोहसन का समय इस टाइम पे चल रहा हो, ठीक है, अब दोस्तों देखो दोस्तों कुछ समय में इसको खिलाना चाहिए और इसको संरक्षित और भंडारित करके रख लिया जाता है को। दोस्तों होता क्या है कि इसको दोस्तों भंडारित करके किस किस अवस्था में रखा जाता है, ये चीज़ें आप सभी लोगों को बहुत अच्छी तरीके से पता होना चाहिए। जब दोस्तों फ्लावरिंग स्टेज आती है, पुष्पी अवस्था आती है, उस समय पे काट लिया जाता है और इसको संरक्षित कर लिया जाता है हे को, तो इसको बोला जाता है दोस्तों हे। और इसमें ऑप्शन आप सभी लोगों को दिए हैं, इसमें से करेक्ट क्या होगा, मक्का हो जाएगा आपका, बाजरा हो जाएगा, बरसीम, लोहरसन। तो इसमें से करेक्ट आंसर आप सभी लोगों का लोहरसन हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन की अगर हम लोग अपने बात करें तो साइलेज बनाने के लिए फसल काटनी चाहिए। अब देखिए दोस्तों हे तो आप सभी लोगों को आशा करता हूँ समझ में आया होगा। अब साइलेज क्या होता, अगर मैं इसकी बात करूं तो दोस्तों यह वह विधि होती है जो दोस्तों फसलों को उसकी रसीली अवस्था में, मतलब पोषक तत्व बिना नष्ट किए, मतलब इसमें भी पोषक तत्व नहीं नष्ट होना चाहिए और रसीली अवस्था में इसकी काट कर दोस्तों गड्ढे में संरक्षित कर दिया जाता है, तो इसको बोला जाता है साइलेज या साइलो भी बोलते हैं। इसको भी दोस्तों पुष्पीय अवस्था में काटाई की जाती है। अगर हम इसके दोस्तों करेक्ट आंसर की बात करें, ऑप्शन दिए हैं फलते समय, वानस्पतिक वृद्धि मतलब वेजिटेटिव ग्रोथ के समय, फूल आने पर, दाना बनते समय पे। तो करेक्ट आंसर आप सभी लोगों को हो जाएगा फूल आने पर, जो कि मैंने अभी बताया है, चाहे आपकी हे हो या साइलेज हो, इनको फ्लावरिंग स्टेज मतलब पुष्पीय अवस्था पे इसकी कटाई करके संरक्षित किया जाता है। साइलेज को गड्ढे में संरक्षित किया जाता है। और दोस्तों जो हे होती है इसको किसी भी दोस्तों आपको कुछ भी जहाँ पे इकट्ठा करके, जैसे चारा हो गया, भूसा हो जाए, रखा जाता है, उसी टाइप में ये बरसीम जो होती है या आपकी जो दोस्तों इसमें लोहरसन करेक्ट आंसर होगा, बरसीम भी इसी में आती है, लोहरसन के बाद में बरसीम का ऑप्शन आता है, तो लोहरसन सबसे पहली हे में आती है, तो इनको संरक्षित किया जाता है और इसको जो साइलेज होती है इसको गड्ढे में संरक्षित किया जाता है। ओके, नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन है, डेयरी फार्म पर बने अलगाव घरों में किस प्रकार के जानवर रखे जाते हैं। जैसे अब यहाँ पे समझिएगा, मैं हिंट दे रहा हूँ, आप सभी लोगों को पता चल जाएगा कि करेक्ट आंसर क्या होगा। अलगाव क्या होता है दोस्तों, जैसे जहाँ पे डेयरी फार्म हो, जहाँ पे पशु रखे जा रहे हों, उसके अलावा एक दूसरा फार्म बना दिया जाए, एक छोटा सा घर बना दिया जाए, वहाँ पे जिन पशुओं को रखा जाता है वो कैसे पशु होंगे। तो दोस्तों वो छूत रोग से ग्रसित होंगे या नवजात बछड़े होंगे या जल्दी ब्याने वाली गाय वहाँ पे रखी जाएंगी। तो दोस्तों आप सभी लोगों को करेक्ट आंसर हो जाएगा छूत रोग से ग्रसित जानवर जो होंगे वो अलगाव घर में रखे जाते हैं, क्योंकि दोस्तों जो बैक्टीरिया या किसी भी पैथोजन के कारण दोस्तों ये रोग फैलते हैं और अगर पास में ही डेयरी फार्म में उन पशुओं को रखेंगे तो उनके द्वारा वो फैल जाएंगे। इसीलिए जो ग्रसित रोग होते हैं बीमारियों से, उनको अलगाव मतलब अलग घर में एक रख दिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन हमारा है, काक्सीडियोसिस रोग फैलता है। सबसे पहले समझिएगा कि ये काक्सीडियोसिस रोग होता क्या है। इसको हिंदी में काक्सीडियोसिस को दोस्तों बोलते हैं खूनी दस्त। देखो यहाँ पे चीज समझिएगा, जो काक्सीडियोसिस होता है इसको कभी कभार क्या होता है, एग्जामिनर इंग्लिश में पूछ देता है और हिंदी में लिखा मिलेगा आपको, तो कंफ्यूजन हो जाता है कि काक्सीडियोसिस ये नया वर्ड क्या है। ये कुछ नहीं दोस्तों, ये खूनी दस्त है, इसको हिंदी में बोलते हैं। ये होता कैसे है, इसमें देख लीजिए, कवक से होता है या प्रोटोजोआ से होता है या विषाणु से होता है। तो दोस्तों ये परजीवी के कारण होता है और परजीवी क्या होता है, प्रोटोजोआ होता है। तो ये प्रोटोजोआ के कारण दोस्तों ये रोग फैल जाता है। ये दोस्तों लगभग हर पशु को फैलते हैं, चाहे वो मुर्गी हो या बकरी हो या भैंस हो, किसी भी जानवर में ये फैल जाता है आसानी से काक्सीडियोसिस रोग। ओके, और ये दोस्तों प्रोटोजोआ के कारण फैलता है। एक क्वेश्चन आपसे और पूछा जाता है, काक्सीडियोसिस रोग से सबसे ज़्यादा प्रभावित होने वाला अंग कौन सा होता है? तो दोस्तों सबसे ज़्यादा कौन सा अंग इससे प्रभावित होगा, तो पाचन तंत्र प्रभावित होता है। क्या दोस्तों, पाचन तंत्र इससे सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है। आशा करता हूं दोस्तों चीज़ें समझ में आई होंगी। अगर किसी भी प्रकार का डाउट है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you for watching.